नमस्कार, मैं वर्तिका राय और आप देख रहे हैं News4Nation. खबर Bihar के भोजपुर जिले की, जहां खाकी वर्दी को दागदार कर देने का मामला सामने आया है। आपको बताते चले कि बालू से लदे ट्रकों से पुलिस की टीम ने अवैध वसूली करने का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। इस वीडियो में पुलिस टीम जो है वो वसूली कर रही है, अवैध वसूली का मामला है और ये वीडियो सोशल मीडिया पर इन दिनों खूब तेजी से वायरल हो रहा है। अवैध वसूली के मामले में तीन सिपाही गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। ऑन ड्यूटी पुलिस कर्मियों को जेल भेजने के बाद अन्य पुलिस कर्मियों में भय का माहौल है। वीडियो वायरल होने और एसएसपी मौके पर पहुंचे तो रंगे हाथ पैसा उगाही करते पुलिसकर्मी पकड़े गए। एक सैप जवान समेत दो पुलि-, Bihar Police के सिपाही सस्पेंड कर जेल भेज दिए गए हैं। आपको बताते चलें कि अब इन पर विभागीय कार्रवाई होगी। Bihar के आरा में खाकी वर्दी को दागदार कर देने का मामला सामने आया है, जहां बालू लदे ट्रकों से पुलिस की डायल 112 गश्ती टीम के द्वारा अवैध वसूली करने का वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है। इसमें साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि पुलिसकर्मी सड़क पर वाहन चेकिंग की आड़ में वाहनों से नजराना वसूलते नजर आ रहे हैं। इधर पुलिस कर्मियों के द्वारा अवैध वसूली का वीडियो की जानकारी जैसे ही भोजपुर SP प्रमोद कुमार यादव को मिली, उनके द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए अवैध वसूली में शामिल दोषी दो सिपाही और एक सैप हवलदार को तत्काल प्रभावित साथ दोषी तीनों पुलिस कर्मियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया और उनके खिलाफ विभागीय कार्रवाई का अनुशंसा कर दिया गया है। आपको बता दें कि यह पूरा मामला चांदी थाना इलाके के कोसिहान गांव के पास की है। इस घटना की पुष्टि करते हुए भोजपुर SP प्रमोद कुमार यादव ने बताया कि बीते शनिवार की देर रात सहार इलाके में तैनात डायल 112 की पुलिस गश्ती वाहन चांदी थाना इलाके के कोसिहान गांव के पास वाहन चेकिंग के नाम पर बालू लदे ट्रक के चालकों से अवैध वसूली कर रहे थे। इसकी सूचना जैसे ही भोजपुर SP प्रमोद कुमार यादव को मिली, उन्होंने तुरंत आरा सदर एसडीपीओ चंद्र प्रकाश के नेतृत्व में टीम गठित कर मामले की जांच करने का निर्देश दिया। एसडीपीओ चंद्र कुमार मौके पर पहुंचे तो देखा कि डायल 112 बोलेरो गाड़ी का सैप चालक रविशंकर सिंह ट्रक चालकों से अवैध वसूली कर रहा था। वहीं दोनों सिपाही शिव कुमार और विजय प्रसाद ट्रकों को रोके हुए थे। अवैध वसूली में तीन पुलिस कर्मियों की संलिप्तता पाई गई। इसके बाद रात में ही उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और थानाध्यक्ष सौरभ कुमार के बयान पर भ्रष्टाचार अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर तीनों दोषी पुलिस कर्मियों को जेल भेज दिया गया। आपको बता दें कि फिलहाल इस मामले में तीनों पुलिस कर्मियों के खिलाफ विभागीय कार्रवाई करने की भी अनुशंसा की गई है। आपने सुना, ये भोजपुर जिले की ये खबर थी जहां तीन पुलिस कर्मियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। उन पर भ्रष्टाचार अधिनियम के तहत उन पर मामला दर्ज किया गया है और वो अभी पुलिस के हिरासत में है। ये मामला सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है। किसी ने इनका वीडियो बना लिया और वायरल भी कर दिया, जिसके बाद अब खूब चर्चा हो रही है। फिलहाल इस खबर में इतना ही और भी वीडियो और खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहे News4Nation. नमस्कार।